हेलो गाइस वेलकम बेट तो माई यूटूब चैनल तो कैसे हो आप सब तो बुकिंग पर बुकिंग आ रही है मीनी की बज़री है सुबे के बज़रे 8 बच के 17 मिनिट और आज है 24 तारिक तो मैं रेडियो के गाड़ी में आ चुका हूँ और प्राइम की और प्रीमियर की सबसे पहले ट्रीप मैंने ले लिए भई यह भी पांच किलो मिटर से बट चार्ट मैंने जो है ना उसकीप कर दी तो देखते हैं कहां की ट्रिप मिलती है अपना एक्सेप्टेट रेड जो है ना वाज कम हो जाएगा उससे अच्छा मैंने ले ली और एर्पोर्ट के बाजु की है जे डव्य मेरेड की है नौ मिनिट दिखा रहा है मुझे लोकेशन पर पहुचने के लिए तो पहुचता हूँ मैं कैंसल ना करें तो ठीक है कर देंगे तो भी कोई टेंशन नहीं है कि अच्छा कर देव के तब स्पारे वह सिगनल तो है बई 2 सेकेंड बचा है चलो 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 ॥ो यह ने को मैं कल का जो गाड़ी चला ता वन क्यूंति के लो मेटर जिरो कर दिया है अभी आज देखते है तो तना चलता है मुझे शाड़े आठ बजे दिखा रहा है मुझे लोकेशन पे पहुचने के लिए पिकप पे और आइ थिंक सो एक तेड़ गंटे के असपास लग जाएगा मुझे जे डवल्यू मेरीड जो टर्मिनल टू के सेट बाजू में ही है उसके बाजू में ही गेट है पिकप के लिए जाने के लिए टर्मिनल टू पे और जो टाइम पे मैं पहुचूंगा इधिंक बहुत ही ज्यादा मात्रा में डिमांड होने वाली है वहां पे तो वाई ट्रिप तो मिल जाएगी वहां से और मैं सुबह अभी आठ सवाट बजे म मैं निकलता हूँ फटा-फट से यह होला में जश्ट अभी ड्रॉप किया है मैंने कस्टमर को जे डबल्यू मेरिट में और अभी यह सामने जो है ना यह है पिक-अप पोइंट पी-फोर में चले जाता हूं और में 40 गाड़ी वेटिंग में दिखा रही है और इसका जो फे एक कंटे तक वैलिड होता है एक कंटे के अंदर हम लोग प्रिप लेके जो है ना वो बहार गाशुकते आतो जो है जल्दी जल्दी चल रहा है जब पार्क कर देते हैं अपन और शे से दस्क वेटिंग में है उबर में उला की तो क्या बात परूब है उला तो मेनी की ट्रिप देने के बाद जो है ना वो सौप के उपर ही चले जाता है उसका अखडान तो मुझकिल है उबर ही है एक से दस्क में है गाजी तुबाय फाइनली आदा गंटा वेट करने के बाद ट्रीप आ चुकी है और ट्रीप जो मैने लिए है मलाड की लिए इससे पहले आई एक दादर की आई और एक कहा की थी दादर की थी और एक विक्रोली की थी तो मैंने नहीं ली क्योंकि वह साइट जाने के बाद प्रॉब् कि यह है मलाड इस्ट इंडो सी का मेट्रो रेल्वे स्टेशन और सामने जो है वह है अलका मॉंटे और मेरा जो बच्पन गुजरा है यहाँ पर मैं यहाँ पर रहता था पहले सामने मलाड इस्ट में कुरार विलेज के पास संतरम तलाओ तो बहुत सारी यादे अभी है यह लेली का रूटिंग होता था हमारा आने जाने के लिए पीछे एक मंदिर साही बाबा का साही दाम करके तो बहुत अच्छा लगता है यहां पर आके बट अभी आने का मन नहीं करता है यहां पर इतनी बीड़ बाड नभी मुंबे सबसे बड़ी बीड़िंग यही थी वो टाइम पर यह जो सामने है ना यह है रेस कोर्स और मैं अभी हूँ महालक्ष्मी में फेमस स्टूडियो जो है यहाँ पर मैंने ड्रॉप किया कस्टमर को और चब़िस किलो मेंटर का 620 रुपे मिला है गंटा चे मिनिट लग गया वै उबर में ऐसा है कि जो टाइम दिखाता है न पारले इस्ट की और मीनी की है 1.13 का सर्ज तर सर्ज में थी इसलिए मैंने ले ली ट्रिप तो फटाफट यहाँ पे यह एरिया ऐसा है ना कि यहाँ पे बैठके कुछ भी मतलब नहीं है क्योंकि यहाँ से ना ट्रिप बहुत ही कम मिलती है ओफिशल एरिया है ज्यादा तर तो यह सब लुक्षाम को यह निकलते हैं यहाँ से यह देग़ो ना सब गॉढ़िया ख़डी है लाइन से मेरे सामने वाले रोड पे भी बहुत गाड़िया ख़डी थी तो वाई सर्ज में थी इसलिए मैंने ले ली वहां से एरपोट चले जाओंगा फिर से एरपोट से को कोई ना कोई लंबी ट्रिप लेके चले जाओंगा तो इनको पीकप करता हूं यह है मालक्ष्मी स्टेशन और बस लेफ्ट लेके ब्रीच के आगे सही है पीकप तो पीकप करके विले पार ले जाके मिलता हूं इस देखो इंडियन फ्लैग क्या लहरा रहा है न कि टर्मिनल ट 85 का टोल रिफंड मिला है 32 मिनिट लगा है सिप यहां पहुचने के लिए मैं जबी गया था भी सीलिंग से गया था तो जबी मैं सीलिंग से वापस आया तो आने के टाइम पे जो है ना 85 का पूरा टोल नहीं लगा कुछ 42 रुपीस कुछ लगा है टोल 40 रुपीस का उसमें टो गया तो मुझे यह ट्रीप जो पड़ी अराउंड 350 रुपीस मिला है इसमें टोटल 20 किलो मेंटर का अच्छा वहां पर वेट नहीं किया मैंने फटक से आ गया यहां पर बहुत काड़ी वेटिंग थी एड़पोर्ट पर तर्मिनल 2 पर मीनी की एक ट्रीप एक दम बाज तर्मिनल 2 पर आचुका हूं बट देखा तो भई गाड़ी जो है ना बहुत ज्यादा वेटिंग में अभी 56 60 तक पहुच चुकी है और उला में तो क्या ही बता हूं भई 135 तो इधर एक दो गंटे तक तो नंबर आएगा नहीं तो मैं अभी जा रहा हूं टर्मिनल 1 पे लो तो मैं अभी आचुका हूं कांदी वली में भाई अभी फोड़ा यहां पर रेस्ट कर लेते और यह जो मोबाईल है अपना हाथ में ले लेते अगी चाहद कोई नहीं रिसीव कर रहा था तो अंदेरी वेस्ट की दी 1.01 का 1.05 का सर्ज था साथ किलोमेटर का 221 रुपया मिल में आये थे और ट्राफिक अभी तक मुझे लगा के स्टार्ट नहीं हुआ हुआ और अलमस्त नहीं हुआ था डिंडो शी वाला जो ब्रीज है मलाट का वहां पर थोड़ा बहुत ट्राफिक मिला तो 40 मिनिट लग गया फिर भी मुझे और 320 रुपय मिले 12 किलोमेटर के तो बहुत अच्छा रेट हो गये अभी मैं आ चुका हूं कांदीवली इस्ट में यहां पर तोड़ा गाड़ी के बाहर निकलता हूं थोड़ा वेट करता हूं थोड़ा रेस्ट करता हूं तो इसके बाद आराम से थोड़ा पाँदस मिन के बाद लोग इन करता हूं फिर से दो आपने को नहीं जाना है विकॉस क्यूंकि अपना टार्गेट अभी तक नहीं हुआ है तो अभी घर की तरफ नहीं जाएंगे और वह भी जो है ना छोटी मिनी वाली ट्रिप ती प्राइम की अगर होती है एक बार तो सोचते थे तो मैं ये पता रहा था कि वसे विरार अभी जो है ना सुबह जो आये रहते वो वापस जाते और अभी ये टाइम पर वहां पर जाना मतलब कि आपको जो है ना बहुत मुश्किल से मिलेगी रिटन की ट्रीप बहुत बार मेर क्योंकि क्या होता है शाम के टाइम पर फिर वसे विरार नाला सोपा रहा नाइगा और ये लोगी सब जो है आसपास की शोटी-चोटी ट्रीप होती है वहाँ पर तो बड़ी ट्रीप जो मुंबाई साइड आने वाली बहुत ही कम होती है तो बाई दोनों भी बार मैंने रि तो मैं अभी पहुचा हूँ तर्मिनल टू पे बहुत गाड़िया वेटिंग में तो मैं अभी जा रहा हूँ टर्मिनल वन पे और इस राइड का जो है वो 17 किलो मेटर का 337 रूपीज मिला है तो डीजल की बारी आ चुकी है गाड़ी आ चुकी है रिजो में 142 किलो मेटर चली गई है वह का बाड़ा तो ले लिया मैंने दो बुकिंग जाने दिया पास पास की थी उसके बाद मैंने पावाई का लिया है वाड़ा 440 रूपे दिखा रहा था हुई सिर्फ 8 किलो मेंटर का तो मैंने ले लिये 41 मिनिट दिखा रहा था लेखता हूँ अभी कौन सा र चाइडिल होस्पिटल के यहां पे मैंने ड्रॉप किया अभी और बजरे दस बच के 20 मिनिट तो मैं था टर्मिनल वन पे जहां से मैंने पिक अप किया था पवई के लिए और पवई का जो मुझे फैर मिला था 418 रूपे सिफ साड़े 8 किलो मेटर का और 40 मिनिट लग गया म पूरा जाम था साकीना का और 40 मिनिट में 418 रूपे सिफ साड़े 8 किलो मेटर का उसके बाद मैंने लोकेशन डाल दिया था एडवांस में ही तो ओला और उपर दोनों में भी डाला था तो ओला में मुझे जो है ना 1.39 के सर्ज में ट्रिप मिल गई थी जो की नेरूल की थी डिवाइपडल स्टेडियम की एक बीच में उन्होंने एक स्टॉप डाला था जो की गाटको पर का था तो जैस्ट मैंने अभी यहां पर ड्रॉप किया है कैस्टमर को और वो ओला की ट्रिप थी है और अभी फिलाल में हूं अभी मैं जा रहcomb गहर पे चलता हूं पेलापुर की तरफ जो की गाड़ी चलिये अभी बी 178 क्लो मेटर और और फांच किलो मिटर में जाऊंगा घर पे मिल्याब जो है टोटल मेरी गाडिया चलिए 185 किलोमेटर सी के साथ जो है वो उबर के साथ 258 पांच ट्रीप और उला में 1500 रुपे उला में भी पांच ट्रीप से टूटल 10 ट्रिप मैंने आज कम्प्रिट की है और जो टोल के साथ जो काम हुआ है वो हुआ है 3936 रुपे का तो भै आज का दिन काफी अच्छा था बहुत करें यह बाई बहुत बोलते हैं बहुत सारी ड्रैवर लोग बोलते हैं झाला ओब्सार टा्रीक जो है तो वही आपको ट्रिप मिलेगी सबसे पहले वही मेरा आज जो ऐसा हो गया है कि मैं एरपोर्ट पे जो है ना दो तीन बार गया आज और में हर बार जो है ना आदा पोना गंटा मैं वहां पे रुका हूं ट्रिप के लिए तो अगर यही काम जो मैं अगर बाहर रहता ना जादा काम हो जाता था क्योंकि एरपोर्ट पे जो है ना ट्रिप की वेट करते करते काफी टाइम लग जाता है तो कल देखता हूं मैं एरपोर्ट पे मौर्निंग में पी कर में गया तो ठीक है अधर वाई अगर दूपर के टाइम पे अगर मैं एरपोर्ट में रहूंगा तो मैं बाहर कहीं आ जाओंगा, वेट करूँगा, क्योंकि बाहर से जल्दी ट्रिप मिल जाती है, क्योंकि क्या होता है अंदेरी के आसपस जितनी भी गाड़ी होती है, सारी एरपोर्ट पे गुज जाती है, क्योंकि पार्किंग वहाँ पे होता है, और अगर कमेंट नहीं कर देना व्लॉग देख रहे हो, अगर सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, तो सब्सक्राइब कर देना दोस्त